नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे जायफल के उपयोग के बारे में। ayurvedic तरीके से जायफल का उपयोग कैसे करना चाहिए और क्या-क्या इसके स्वास्थ्य को लाभ मिलेंगे, किस प्रकार से इस्तेमाल करेंगे, कौन सी बीमारी में, ये पूर्णतः इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिए। ये वीडियो इतना इंपॉर्टेंट क्यों है आपके लिए? क्योंकि जायफल के बारे में आप सभी ने सुना होगा कि ये बहुत अच्छी औषधि है, लेकिन बहुत से लोगों को नहीं पता है कि किस मात्रा में, कैसे और कब इसका कौन सी बीमारी में उपयोग करना चाहिए। तो वो आज इस वीडियो में आप सीख जाएंगे, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं Ayurvedic Upchar. दोस्तों, जायफल एक ऐसी जड़ी है जो कई समस्याओं में बेहद लाभदायक साबित होती है। ayurveda के अनुसार जायफल एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाता है। पाचन संबंधी विकारों में कारगर, गैस बनने या पेट फूलने जैसी समस्याओं के इलाज के लिए दो चम्मच जायफल पाउडर और एक चौथाई चम्मच अदरक का पाउडर, इन दोनों का मिश्रण बना करके लेना ही काफ़ी हो जाता है। भोजन करने से कुछ समय पहले आप इसका एक बटा आठ चम्मच यानी कि लगभग दो ग्राम की मात्रा आपको हल्के गर्म पानी के साथ लेना होता है बस। जी हाँ, तीन से चार छोटी इलायची, सौंठ पाउडर और एक चुटकी जायफल डाल करके हर्बल चाय अगर आप पीते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो जाता है। दस्त के इलाज के लिए एक चम्मच खसखस ले लीजिए, दो बड़े चम्मच चीनी, आधा चम्मच इलायची और जायफल मिला करके पीस लीजिए। हर दो घंटे में एक चम्मच तैयार किया हुआ पाउडर का सेवन कीजिए। मितली और अपच की स्थिति हो गई है, यानी कि आपको कुछ हजम नहीं हो रहा है, उल्टी होने जैसा लग रहा है, तो एक चम्मच शहद के साथ तीन से चार बूंदे जायफल का तेल मिला लीजिए और इसका सेवन कीजिए, आपको आराम मिल जाएगा। किसी को खांसी जुकाम हो गया है तो उसको दूर भगाने के लिए सर्दी के इलाज के लिए ये पुराना उपाय है। क्या करना है, एक कप गर्म पानी लेना है, उसमें एक बटा चार चम्मच जायफल मिला लेना है और इसको पीना है या चाय बना करके पीना है, काफ़ी फायदेमंद रहेगा। उबाल करके चाय तैयार हो जाएगी और पी लीजिए इसको। अब आपको सावधानी क्या बरतनी है? जी हाँ, सावधानी ये बरतनी है कि गर्म प्रकृति का होता है जायफल, इसके कारण इसका हमेशा ही सीमित मात्रा में सेवन किया जाना चाहिए। तो हर रोज तीन से पाँच ग्राम, ध्यान दीजिए तीन ग्राम यानी कि दो से तीन ग्राम ही आप लीजिए तो ज़्यादा बेहतर है, पाँच ग्राम भी मत लीजिए, तीन ग्राम लीजिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। जायफल का सेवन करना आपके लिए बेहतर रहेगा। इसका अतिरिक्त अगर सेवन करेंगे तो आपको एकाग्रता संबंधी, स्फूर्ति संबंधी प्रॉब्लम आने लगेगी, आपकी बॉडी सुस्त रहने लगेगी। इससे पेट दर्द, जी मिचलाना, घबराहट होने की समस्या होने लगेगी। इसके अधिक सेवन से एलर्जी, दमा, कोमा जैसी गंभीर समस्या हो सकती है, क्योंकि ये बहुत पावरफुल औषधि है, इसलिए इसका एक से दो ग्राम की मात्रा ही एनफ होता है हमारी बॉडी के लिए। तो इसका कभी भी ये सोच करके कि ये इतनी अच्छी औषधि है, इतनी बीमारियों को दूर करती है, ज़्यादा मात्रा में सेवन मत कर लीजिएगा। हाँ, कम मात्रा में सेवन करेंगे, यह रामबाण औषधि है, आपके पूरे जीवन काम आएगी। कभी-कभी बीच-बीच में सेवन जरूर करते रहना चाहिए। ये ayurvedic औषधियों का उपयोग है कि हमारे शरीर को हमेशा फिट रखती हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो बेहद पसंद आई होगी। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके और मुझे खुशी मिलती है। अगर आप किसी खास टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से, हम उस टॉपिक पर आपके लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल विदा लेते हैं आज के इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।